तो क्लास ट्वेल्व की सामान्य हिंदी विषय के अंतर्गत आज की इस क्लास में आप लोगों को हम यूपी बोर्ड द्वारा जारी किए गए मॉडल प्रश्न पत्र को सॉल्व करना बताएंगे। जैसा कि मैंने आप सभी लोगों से वादा किया है कि 22 फरवरी को आप सभी लोगों का हिंदी विषय का एग्ज़ाम है और उसके पहले मैं आप लोगों को चार से पाँच मॉडल प्रश्न पत्र हिंदी के सॉल्व कराऊंगा, जिससे आप सभी लोगों की अच्छी तरीके से प्रैक्टिस हो जाए और आप हिंदी विषय में 95 प्लस स्कोर कर पाएँ। ठीक है, और आप सभी लोग बेस्ट से बेस्ट करेंगे, हमें पूरा भरोसा है। ठीक है, बस अब आप सभी लोगों को करना क्या है, क्लास को अंत तक देखना है, जिससे यहाँ पर जो भी मॉडल प्रश्न पत्र में आपको प्रश्न बताए जाएं वो सब आपको रट जाएं, अच्छी तरीके से याद हो जाएं। जितना ज़्यादा आप प्रैक्टिस कर लेंगे उतना ही ज़्यादा एग्जाम आपके लिए आसान हो जाएगा। ठीक है, जो विद्यार्थी चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब जरूर कर लें, जिससे आगे जो भी मैं सब्जेक्ट के मॉडल पेपर आपको सॉल्व कराऊंगा उनकी भी क्लासें आपको मिलती रहें। तो चलिए, यहाँ पर आप सभी को पता है कि यह प्रश्न पत्र खंड का और खंड खा में डिवाइड होता है। तो खंड का के अंतर्गत सबसे पहले हिंदी गद्य साहित्य के विकास के पांच प्रश्न पूछे जाते हैं। ठीक, तो ये पहला प्रश्न यहाँ पर ध्यान से देखिएगा, आचरण की सभ्यता निबंध के लेखक हैं। तो सभी लोग जल्दी जल्दी भाई कमेंट करके बताएं, आचरण की सभ्यता निबंध के लेखक हैं रामचंद्र शुक्ल, महावीर प्रसाद द्विवेदी, अध्यापक पूर्ण सिंह, संपूर्णानंद। इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? ज़्यादा से ज़्यादा विद्यार्थी जो है सही जवाब दे रहे हैं सरदार पूर्ण सिंह। क्या होगा भाई? सरदार पूर्ण सिंह या अध्यापक पूर्ण सिंह आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा, ऑप्शन नंबर थर्ड। बढ़ते हैं आज की क्लास के अगले क्वेश्चन की ओर। हिंदी नई चाल में ढली, यह कथन किस लेखक का है? बालकृष्ण भट्ट का, बद्री नारायण चौधरी प्रेमघन का, भारतेंदु हरिश्चंद्र का, महावीर प्रसाद द्विवेदी का। तो आपको सही सही जवाब देना है, बताइए भाई इस क्वेश्चन का क्या आंसर होगा। बहुत सही, भारतेंदु हरिश्चंद्र, ये आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, हिंदी नई चाल में ढली, यह कथन किसका है? भारतेंदु हरिश्चंद्र का है। जो विद्यार्थी भाई क्लास से जुड़े, क्लास को लाइक जरूर कर दें और बढ़ते हैं आज की क्लास के अगले क्वेश्चन गा पार्ट की ओर। इसमें लिखा है कि उसने कहा था कहानी के लेखक हैं। उसने कहा था, इस कहानी के लेखक कौन है? जयशंकर प्रसाद, चंद्रधर शर्मा गुलेरी, भारतेंदु हरिश्चंद्र, महावीर प्रसाद द्विवेदी। इस क्वेश्चन का राइट आंसर है चंद्रधर शर्मा गुलेरी। ठीक है, बहुत सारे विद्यार्थी देखिए सही आंसर बताते हैं और बहुत सारे विद्यार्थी जो है केवल देखते रहते हैं। तो देखिए आपको एक्टिव रहना है, देखने से नहीं, आप आंसर देने की कोशिश करें। अगर गलत होगा तो आपको सीख मिलेगी, कुछ ना कुछ सीखने को मिलेगा, एग्जाम में याद रहेगा कि हमने यहाँ पर गलती की थी। ठीक है, यहाँ पर देखिए अगला क्वेश्चन, चिंतामणि निबंध संग्रह के लेखक हैं महावीर प्रसाद द्विवेदी, भारतेंदु हरिश्चंद्र, हजारी प्रसाद द्विवेदी, रामचंद्र शुक्ल। बताइए भाई चिंतामणि के चिंतामणि निबंध संग्रह के लेखक कौन है? आचार्य रामचंद्र शुक्ल। कौन है भाई? आचार्य रामचंद्र शुक्ल। चलिए बढ़ते हैं अंगा पाठ की ओर। कलम का सिपाही क्या लिखा गया है? कलम का सिपाही के रचनाकार कौन है? प्रेमचंद्र, अमृत राय, यशपाल, जैनेन्द्र। आप सभी को बताना है कि कलम का सिपाही, तो सभी लोगों ने सही जवाब दिया अमृत राय। ठीक है, हमें उम्मीद है कि आप सभी लोग यही जवाब दे रहे हैं, तो ये आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए भाई बढ़ते हैं आज के क्लास के अगले क्वेश्चन की ओर। अब आगे हिंदी पद्य साहित्य के विकास के अंतर्गत पांच प्रश्न आपसे पूछे जाते हैं। जैसे पहला प्रश्न है, प्रिय प्रवास के रचयिता हैं। ये तो बहुत ही पॉपुलर रचना है और सभी लोगों को आना चाहिए। प्रिय प्रवास के रचयिता कौन है? तो आप कहेंगे अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध। ठीक है, ये आपकी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं दूसरे के खा पार्ट की ओर। निम्नलिखित में से छायावाद के कवि हैं। छायावाद के कवि देखिए परमानंद दास ये नहीं है, सूरदास भी नहीं है, चतुरदास भी नहीं है। देखिए छायावाद में आप लोगों को मैंने बताया है कि जहाँ पर वर्मा मिल जाए, चाहे राम कुमार वर्मा हो चाहे महादेवी वर्मा हो, छायावादी कवि ही कहे जाते हैं। प्रसाद मिल जाए, जयशंकर प्रसाद भी आपके छायावादी कवि हैं। निराला मिल जाए, ठीक है, निराला के बाद पंत मिल जाए, ठीक है, सुमित्रानंदन पंत, ये सारे जो लेखक या कवि हैं ये सब छायावादी कवि हैं। ठीक है, इसमें जब मुकुट मुकुटधर पांडे ये भी आपके छायावाद के ही कवि हैं। तो आपके जो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा, देखिए गलत नहीं करना, मुकुटधर पांडे ये आपके इस क्वेश्चन का भैया राइट आंसर होगा, निम्नलिखित में से छायावाद के कवि है। चलिए बढ़ते हैं गा पार्ट की ओर। निम्नलिखित में से कौन सा कवि छायावाद युग का नहीं है? देखो बिल्कुल वही चीज आ गया जो मैंने अभी आपको बताया। देखिए निराला है, प्रसाद हैं, वर्मा हैं, अब बचे कौन? अज्ञेय, अज्ञेय नहीं है। तो ये आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो गया भाई। ठीक है, तो इस तरीके से देखिए आगे के क्वेश्चनों में काम आ जाता है। रश्मिरथी किस कोट की रचना है? ये आप सभी लोगों को पता है, इसे बताने की कोई आवश्यकता नहीं कि ये एक आपका खंड काव्य है। ठीक है, ये प्रश्न जिसको ना आए तो बेकार। देखिए ये आपका हिंदी विषय का पेपर है, इसको जब आप आगे देखेंगे तो इसमें देखिए आपका एक प्रश्न लिख के आता भी है, यहीं से आप देख सकते हैं। देखो लिखा हुआ, देखिए रश्मिरथी खंड काव्य, देखिए रश्मिरथी खंड काव्य लिखा है कि नहीं लिखा है? तो बस ये किस कोट की रचना है? खंड काव्य। अब इसे आप मत भूलिएगा, ठीक है, हमने देखिए पेपर में भी दिखा दिया है। चलिए भाई, तो रश्मिरथी खंड काव्य हो गया। बादल को घिरते देखा है, ये रचना किसकी है? मुक्तिबोध, नागार्जुन, त्रिलोचन, अज्ञेय। आपको कमेंट करना है जल्दी से कि बादल को घिरते देखा ये रचना किसकी है। ठीक है, तो अगर आप ऑप्शन नंबर सेकंड को चुन रहे हैं तो बिल्कुल सही जा रहे हैं, आपके इस प्रश्न का राइट आंसर होगा नागार्जुन। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं प्रश्न संख्या तीन। प्रश्न संख्या तीन में क्या कहा जा रहा है कि दिए गए गद्यांश पर आधारित निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। देखिए ये प्रश्न जो होता है दस मार्क्स का होता है, इसमें पांच प्रश्न पूछे जाते हैं और प्रत्येक प्रश्न दो अंक का होता है, ये आप देख सकते हैं। और यहाँ पर आपको प्रश्नों का उत्तर बहुत ज़्यादा बढ़ा चढ़ा के नहीं देना होता है, बिल्कुल सटीक देना होता है। ठीक है, क्योंकि इसका प्रभाव पड़ता है आगे के प्रश्नों को जब चेक करता है एग्जामिनर तो समझ जाता है कि आप कैसे उत्तर लिखे होंगे, इसलिए बहुत ज़्यादा बढ़ा चढ़ा के नहीं लिखिएगा। ठीक है, चलिए यहाँ पर देखते हैं। सबसे पहले गद्यांश को पढ़ते हैं। आदमियों को मक्खी बनाने वाला कामरूप का जादू नहीं, मक्खियों को आदमी बनाने वाला जीवन का जादू।
होम की सबसे बुढ़िया मदर मार्गरेट, कद इतना नाटा कि उन्हें गुड़िया कहा जा सके, पर उनकी चाल में गजब की चुस्ती, कदम में फुर्ती और व्यवहार में मस्ती, हंसी उनकी यों की मोतियों की बोरी खुल पड़ी और काम यों की मशीन मात माने। भारत में 40 वर्षों से सेवा में रसलीन जैसे और कुछ उन्हें जीवन में अब जानना तो भी नहीं। ठीक है, तो आप सभी लोग समझ गए होंगे। ठीक है, आप सभी लोगों का पढ़ा हुआ है। ये आपके हिंदी विषय में, हिंदी बुक के जो है चैप्टर नंबर टू से गद्यांश लिया गया है, है ना। और इस चैप्टर का क्या नाम है, रॉबर्ट नर्सिंग होम में। इसके लेखक कौन है, सभी लोगों को पता है, कन्हैया लाल मिश्र प्रभाकर जी हैं। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए सबसे पहला प्रश्न यही पूछा गया है कि उपर्युक्त गद्यांश के पाठ और लेखक का नाम लिखिए। तो बिल्कुल जैसे प्रश्न पूछा जाए वैसे ही जवाब देना है आपको। इसका जवाब कैसे देना है, प्रस्तुत गद्यांश रॉबर्ट नर्सिंग होम में नामक पाठ से लिया गया है और इसके लेखक कन्हैया लाल मिश्र प्रभाकर हैं। बस इतना जवाब देना है आपको, पूरे दो मार्क्स मिलेंगे। अगला प्रश्न कहता है कि रेखांकित अंश की व्याख्या कीजिए। यहाँ पर जो गद्यांश आपको दिया गया है इसमें से आप सभी लोगों को इतने भाग की क्या करना है भाई, व्याख्या करना है। इसमें कहा जा रहा है कि आदमियों को मक्खी बनाने वाला कामरूप का जादू नहीं, मक्खियों को आदमी बनाने वाला जीवन का जादू, होम की सबसे बुढ़िया मदर मार्गरेट। देखिए जो लेखक है वो नर्सिंग होम की सबसे वृद्ध मदर मार्गरेट के व्यक्तित्व का वर्णन करते हुए कहता है कि हमने किस्से कहानियों में कामरूप के जादू के विषय में अनेक आश्चर्यजनक बातें सुनी है। देखिए पहली लाइन क्या लिखी हुई, आदमियों को मक्खी बनाने वाले कामरूप का जादू। मतलब लेखक ये कहना चाहता है कि अभी तक मैंने कहानियों और किस्सों में ये सुना था कि आदमियों को मक्खी बनाने वाला जो कामरूप का जादू है ये मैंने सुना है, परंतु मक्खियों को आदमी बनाने वाले जीवन का जादू ये आज हम अपनी आंखों से साक्षात देख पा रहे हैं। और ये कैसे देख पा रहे हैं, जो मदर मार्गरेट हैं ये ऐसा कार्य कर रही हैं। ठीक है, अर्थात यहाँ पर जो मदर मार्गरेट हैं वो किसी जादूगरनी से कम नहीं है। ठीक है, ये किसी जादूगरनी से कम क्यों नहीं है, जादूगरनी से कम इसलिए नहीं है क्योंकि वो अपनी ममता और सेवा से एक मक्खी को आदमी बना देती हैं। मक्खी को आदमी बनाने का मतलब ये है कि वह दीनहीन रोगी के जीवन में आशा का संचार करके उसे जीवन दान देती हैं। ठीक है, तो ये किसी जादूगरनी से कम नहीं है। अभी तक हमने कहानियों किस्सों में ही ऐसा सुना था, लेकिन आज हम साक्षात देख पा रहे हैं। ठीक है, तो मदर मार्गरेट किसी जादूगरनी से कम नहीं है क्योंकि ये अपनी ममता और सेवा से एक मक्खी को आदमी बना देती हैं, अर्थात दीनहीन रोगी को के जीवन में आशा का संचार करके उसे जीवन दान देती हैं। तो इस तरीके से आपको रेखांकित अंश की व्याख्या करनी है भाई। समझ में आ गई बात। आगे देखिए, नहीं मक्खियों को आदमी बनाने वाले जीवन का जादू। तो यहाँ पर इन्होंने क्या पूछा, इस पंक्ति का आशय, इस पंक्ति का आशय यही है कि जो ये है क्या कहते हैं, मदर मार्गरेट ये क्या करती है, ममता और सेवा से एक मक्खी को आदमी बना देती है, अर्थात दीनहीन रोगी के जीवन में आशा का संचार करके उसे जीवन दान देती है। इस पंक्ति का आशय यही है। यहाँ पर देखिए, इन पंक्तियों में लेखक ने किसके जादू का वर्णन किया है, तो आप साफ साफ देख पा रहे हैं यहाँ पर जो लेखक हैं वो वृद्ध मदर मार्गरेट के जादू का वर्णन करते हुए कहते हैं कि ये अपनी ममता और सेवा से एक मक्खी को आदमी बना देती हैं। ठीक है, आगे देखिए, मदर मार्गरेट की हंसी और काम के संबंध में लेखक ने क्या कहा है, तो देखिए यहाँ पर लास्ट लाइन में आएंगे तो इनकी हंसी यों की मोतियों की बोरी खुल पड़ी और काम यों की मशीन मात माने। ठीक है, कहने का मतलब इनकी हंसी ऐसी निर्मल है कि जैसे कोई मोतियों की बोरी खुलकर बिखर गई हो और काम भी इतनी तेज है कि मशीन भी मात खा जाए। समझ पा रहे हो ना, ये इसका मतलब है यहाँ पर। ठीक है, यही यही बात जो है लेखक ने मदर मार्गरेट की हंसी और काम के संबंध में कही है। तो इस तरीके से आप बढ़िया सटीक उत्तर पांचों प्रश्नों को दे सकते हैं। हमें उम्मीद है कि आपको ये गद्यांश अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा। अब देखिए, एक गद्यांश आपको होमवर्क के लिए देखिए, वैसे बहुत आसान है ये। कहते हैं दुनिया बड़ी भुलक्कड़ है, केवल इतना उतना ही याद रखती है जितने से उसका स्वार्थ सदता है, बाकी को फेंक कर आगे बढ़ जाती है। शायद अशोक से उसका स्वार्थ नहीं सदा, क्यों उसे या वह याद रखती, सारा संसार स्वार्थ का अखाड़ा ही तो है। देखिए, हमने ये गद्यांश पढ़ा, बहुत सारे विद्यार्थी तुरंत जान गए होंगे कि ये किस चैप्टर से लिया गया है, ठीक है, और इसके लेखक कौन है। तो आप सभी लोग हमें कमेंट करके बताइएगा, बस इतना बताइए कि ये जो दूसरा वाला गद्यांश है ये किस पार्ट से सम, पार्ट से लिया गया है और इसके लेखक कौन है। हम समझ जाएंगे कि आप इस गद्यांश के उत्तर को आसानी के साथ दे सकते हैं। ठीक है, आपने प्रैक्टिस अच्छे से कर ली, बस इतने प्रश्न का आप जवाब दे दीजिएगा कि इस गद्यांश के पार्ट और लेखक का नाम कौन। ठीक है, चलिए भाई कमेंट कीजिए जल्दी से, बाकी जो है आप इसके क्वेश्चनों को सॉल्व कीजिएगा, ये आपका वर्क है। अब आगे जो अगला प्रश्न होता है, प्रश्न संख्या चार, ठीक है, इसमें क्या होता है कि दिए गए पद्यांश पर आधारित निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर देना होता है। अब यहाँ पर आपके सामने एक पद्यांश दिया गया, आप देख पा रहे हैं, और पद्यांश की जब तक आप व्याख्या करना नहीं जाएंगे जानेंगे तब तक आप इस पर आधारित प्रश्नों के उत्तर नहीं दे सकते हैं। तो चलिए यहाँ पर आप सभी लोगों को हम सबसे पहले जो है यहाँ पर पद्यांश की व्याख्या करना बताते हैं। घिर रहे थे घुंघराले बाल, अंश अवलंबित मुख के पास, नील घन सावक से सुकुमार, सुधा भरने को विश्व के पास, और उस मुख पर वह मुस्कान, रक्त किसलय पर ले विश्राम, अरुण की एक किरण अम्लान, अधिक अलसाई हो अभिराम। ठीक है, यहाँ पर जो प्रस्तुत पंक्तियाँ हैं वो जयशंकर प्रसाद द्वारा रचित श्रद्धा मनु शीर्षक से ली गई हैं। तो यहाँ पर पहला प्रश्न भी पूछा गया है कि उपर्युक्त पद्यांश के पाठ और कवि का नाम लिखिए। तो आपको सीधा जवाब देना है, उपर्युक्त पद्यांश का पाठ श्रद्धा मनु है और कवि का नाम जयशंकर प्रसाद है। अब यहाँ पर देखिए रेखांकित अंश की व्याख्या पूछी गई है और आप सभी लोगों को हम यहाँ पर पूरे पद्यांश की व्याख्या करना बताएंगे, क्योंकि जब तक आपको पूरे पद्यांश की भैया व्याख्या नहीं आएगी, ठीक है, तब तक आप इन पर आधारित प्रश्नों के जवाब नहीं दे सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर बताया गया कि घिर रहे थे घुंघराले बाल, श्रद्धा के जो सुंदर केस हैं, ठीक है, वो घुंघराले थे। अंश और अवलंबित, क्या लिखा है, अंश, अंश का मतलब होता है कंधे पर, अवलंबित का मतलब होता है कि झूल रहे थे, मुख के पास मतलब चेहरे से होकर के कंधों पर झूल रहे थे। कौन? श्रद्धा के सुंदर और घुंघराले जो बाल थे वो चेहरे से होकर कंधों पर झूल रहे थे। आगे है नील घन सावक से सुकुमार, मानो अमृत पान है तो नन्हे बादल सागर तल को स्पर्श करने की कोशिश कर रहे हो। ठीक है, उनके जो सुंदर और घुंघराले बाल थे मानो ऐसे प्रतीत हो रहे थे जब वो कंधे, कंधे से क्या भाई मुख के पास से कंधे पर लटक रहे थे तो मानो ऐसा प्रतीत हो रहा है कि अमृत पान है तो नन्हे बादल सागर तल को स्पर्श करने की कोशिश कर रहे हो, ऐसा प्रतीत हो रहा था। और उस मुख पर वह मुस्कान रक्त किसले पर ले विश्राम, और उनके सुंदर मुख पर बिखरी हुई वह मुस्कान को देखकर ऐसा आभास हो रहा था जैसे अरुण की एक किरण अम्लान अधिक अलसाई हो अभिरान, जैसे सूर्य की कोई अलसाई सी उज्जवल किरण लाल नवीन कोपल पर विश्राम कर रही हो। ठीक है, ऐसा प्रतीत हो रहा था। तो यहाँ पर देखिए आप सभी लोगों ने व्याख्या समझ ली है। अब यहाँ पर रेखांकित अंश की व्याख्या पूछी थी, वो आपकी हो चुकी। प्रस्तुत पंक्तियों में किसकी मनोरम छवि का चित्रण, चित्रण किया गया है, तो श्रद्धा की। ठीक है, आगे अगर बात करें श्रद्धा के मुखड़े पर झूलने वाली बालों की लट कैसी प्रतीत हो रही थी, ऐसे प्रतीत हो रही थी कि मानो अमृत पान है तो नन्हे बादल सागर तल को स्पर्श करने की कोशिश कर रहे हो। ठीक है, इन पंक्तियों में सूर्य की अलसाई सी किरण के संदर्भ में क्या कहा गया, इसमें कहा गया कि सूर्य की अलसाई सी जो उज्जवल किरण है वो लाल नवीन कोयल पर विश्राम कर रही हो, ऐसा प्रतीत हो रहा है। ठीक है, तो ये इन प्रश्नों का जवाब हो गया। तो यहाँ पर अथवा में भी एक पद्यांश दिया गया है और आपको प्रैक्टिस के लिए हम क्या करते हैं, इस पद्यांश की भी व्याख्या करना बता देते हैं। चलिए ये पद्यांश भी आप सभी लोगों को याद हो जाएगा अच्छे तरीके से। लिखा है, तुम मांसहीन तुम रक्तहीन हे अस्थि शेष हे अस्थिहीन, तुम शुद्ध बुद्ध आत्मा केवल हे चिर पुराण हे चिर नवीन। कवि पंत जी जो है राष्ट्रपिता महात्मा गांधी को नमन करते हुए कहते हैं कि हे महात्मन, तुम मांसहीन, तुम्हारे शरीर में मांस, तुम रक्तहीन, तुम्हारे शरीर में रक्त का अभाव है, तुम्हारे शरीर में मांस और रक्त का अभाव है। हे अस्थि शेष, हे अस्थिहीन, तुम हड्डियों का ढांचा मात्र हो। तुम्हें देखकर ऐसा प्रतीत होता है कि तुम्हारा शरीर हड्डियों से रहित है। तुम शुद्ध बुद्ध आत्मा केवल, कहने का मतलब है तुम पवित्र, शुद्ध का मतलब पवित्र एवं उत्तम ज्ञान से परिपूर्ण केवल आत्मा हो। फिर क्या लिखा है, हे चिर पुराण, हे चिर नवीन। चिर पुराण का मतलब हे प्राचीन संस्कृति के पोषक। फिर हे चिर नवीन का मतलब हे नवीन संस्कृति के प्रतीक। तुम्हारे विचारों में प्राचीन एवं नवीन दोनों आदर्शों का सार विद्यमान है। ठीक है, यहाँ पर देखिए एक प्रश्न भी दिया गया था कि गांधी जी को कवि के चिर पुराण एवं चिर नवीन क्यों कहा है? क्योंकि इनके विचारों में प्राचीन एवं नवीन दोनों आदर्शों का सार विद्यमान है। बस इतना जवाब आपको देना है। तो हमने कहा ना कि व्याख्या आप कर लेंगे तो इस पर दिए गए प्रश्नों के उत्तर भी आसानी के साथ दे सकते हैं। फिर लिखा, तुम पूर्ण इकाई जीवन की जिसमें असार भाव शून्य लीन। क्या लिखा है, हे आदर्श पुरुष, तुम में जीवन की संपूर्णता झलकती है जिसमें विश्व की संपूर्ण आसरता को समा लेने की क्षमता है। आधार अमर होगी जिस पर भावी की संस्कृत समासीन। तुम्हारे ही आदर्शों से देश की संस्कृति का आधार परिलक्षित होगा और भविष्य में संस्कृत को पुनः प्रतिष्ठित करने में भी तुम्हारे ही जीवन के आदर्श महत्वपूर्ण भूमिका निभाएंगे। अब देखिए यहाँ पर ये आपका रेखांकित अंश की व्याख्या भी हो गई। ठीक है, हमने देखिए आप लोगों को केवल रिवीजन के तौर पर जो है बताया है और हमें उम्मीद है कि आप सभी लोगों को आता रहा होगा। ठीक है, एक बार अगेन केवल प्रैक्टिस मैंने कराई है। फिर क्या लिखा है, कौन हड्डियों का ढांचा मात्र प्रतीत होते हैं, गांधी जी को बताया गया है। आगे अगर यहाँ पर हम देखें तो आगे क्या गांधी जी को कवि के चिर पुराण पुराण एवं चिर नवीन क्यों कहा गया है, ये भी मैंने आपको बता दिया। फिर अगला प्रश्न, गांधी जी के आदर्शों पर भविष्य में किसे खड़ा होना है, तो मैंने बताया तुम्हारा बताया भी कि इनके आदर्शों पर देश की संस्कृति का आधार परिरक्षित होगा और भविष्य में संस्कृत को पुनः प्रतिष्ठित करने में भी इनके जीवन के आदर्श महत्वपूर्ण भूमिका निभाएंगे। ठीक है, चलिए भाई आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर पाँच का का पार्ट। इसमें देखिए क्या दिया जाएगा, तीन लेखक दिए जाएंगे, मेरी बात को समझिएगा, ठीक है। और आपको क्या करना है, इनका साहित्यिक परिचय देते हुए कृतियों का प्रमुख उल्लेख करना है। बस इतना ख्याल रखना कि ये जो पाँच नंबर का प्रश्न होता है इसमें तीन प्लस दो होता है, मतलब तीन नंबर का साहित्यिक परिचय होता है। लेकिन साहित्यिक परिचय लिखने के लिए लेखक के जीवन परिचय से संबंधित दो चार बातें आपको जरूर लिखनी होंगी कि उनका जन्म कब हुआ, किस स्थान पर हुआ, माता पिता का क्या नाम है, मृत्यु कब हुई, ठीक है। जीवन परिचय से संबंधित दो चार बातें लिखने के बाद उनके साहित्यिक परिचय को आप दीजिएगा, साहित्यिक परिचय को ही ज़्यादा मात्रा में लिखना है। और उसके बाद कृतियाँ हेडिंग डाल करके कृतियाँ आपको कम से कम चार से पाँच कृतियाँ जरूर लिखनी है, ठीक है, तब जाकर के आपको पूरे पाँच मार्क्स मिलेंगे। आगे इसी तरीके से देखिए हर एक मैंने कवि और लेखक का जो है आप लोगों को जीवन परिचय, साहित्यिक परिचय देना बताया है। आप प्ले लिस्ट में जाइए, मैंने हर कवि और लेखक का बताया हुआ है और कई कवि और लेखक को मैंने ट्रिक से भी बताया है कि कैसे आप इनकी कृतियों को याद कर सकते हैं। तो प्लेलिस्ट में जो वीडियो है आप उनको ज़रूर देखिए। यहाँ पर आगे क्वेश्चन नंबर छः, लाठी और ध्रुव यात्रा कहानी का सारांश, अधिकतम अस्सी शब्द ये आप सभी लोग कर सकते हो। ये सबसे बढ़िया प्रश्न है बहादुर कहानी का उद्देश्य, ठीक है। आगे स्वपठित खंड काव्य के आधार पर किसी एक खंड के प्रश्न का उत्तर देना है, ये भी सभी विद्यार्थी कर सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि ये प्रश्न हर एक हिंदी के पेपर में आता है, ये एकदम निश्चित है, ठीक है, एकदम मतलब एकदम कंफर्म है कि आना ही आना है, तो ये तो आपको वैसे भी आना चाहिए। अब चलिए यहाँ पर खंड खा में देखते हैं, दिए गए संस्कृत गद्यांशों में से किसी एक का संदर्भ ससंदर्भ हिंदी में अनुवाद करना है, ठीक है, संदर्भ सहित हिंदी में क्या करना है, अनुवाद करना है। तो चलिए यहाँ पर देखते हैं भाई, यहाँ पर जो गद्यांश दिया गया है इसको अच्छे तरीके से देखते हैं। और यहाँ पर जो संस्कृत का पहला गद्यांश भैया दिया गया है ये आपके संस्कृत दिग्दर्शिका के जातक कथा शीर्षक से लिया गया है। आप देख पा रहे हैं, आप कैसे अंदाजा लगा लेंगे, देखिए काका लिखा है, शकुनी लिखा है, ये सब शब्द उसी में तो आते हैं भाई, ठीक, तो ऐसे अंदाजा लग गया। और वैसे भी इसका अनुवाद तो आप सभी लोगों को आता ही है। चलिए हम आप लोगों को एक बार बता देते हैं। क्योंकि यहाँ पर ससंदर्भ सहित हिंदी में अनुवाद करना है तो सबसे पहले हेडिंग तो आपको डालनी पड़ेगी संदर्भ। क्या डालनी पड़ेगी, संदर्भ। और संदर्भ में लिखना क्या है, प्रस्तुत गद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक संस्कृत दिग्दर्शिका के जातक कथा पाठ के उलूक जातिकाम खंड से लिया गया है। फिर आपको हेडिंग डालना है अनुवाद, और अनुवाद करना यहाँ पर देखिए अतः का शकुनी सर्वेशाम, देखिए अर्थ आपको हम बता रहे हैं। तत्पश्चात उसका विचार जानने के लिए एक पक्षी ने तीन बार घोषणा की, अर्थात तीन बार सुनाया। त्रिकृत क्या लिखा है, त्रिकृत्वा आश्रावयत, तीन बार घोषणा की। ततः एकाका का उत्थाय तिष्ठ आवत, तब एक कौवा उठकर बोला थोड़ा ठहरो, ठीक है, तिष्ठ आवत का मतलब थोड़ा ठहरो। उसके बाद अस्य एतस्मिन् राज्याभिषेक काले, ठीक है, राज्याभिषेक के समय एवं रूप रूपम मुखम, राज्याभिषेक राज्याभिषेक के समय इसका मुख ऐसा है, तो सोचो क्रोधित होने पर भला कैसा होगा। अनेन ही क्रुद्धेन अवलोकितः वयम, इसका क्या मतलब है, इसके क्रोधित होने होकर देखने पर तो हम सब गर्म कड़ाही में डाले गए तिलों सा जैसे कि ऐसा जल जाएंगे। इव इत्र तत्र धच्छामा, इसका क्या मतलब है, ऐसा कहकर, ठीक है, ये मुझे पसंद नहीं, क्या लिखा इधर तो राजा महम ना रोचते, मतलब इसका राजस्वेक राज्याभिषेक जो है वो हमें पसंद नहीं है, ऐसा कह करके कौवा वहाँ से उड़ गया। इसका राज्याभिषेक हमें पसंद नहीं है, ठीक है, मुझे पसंद नहीं, ऐसा कर करके कौवा वहाँ से उड़ गया, ठीक है। तो ये आपकी हो गई संस्कृत का अनुवाद, और हमें उम्मीद है कि आप सभी लोग इसका अनुवाद अच्छे से कर लिए होंगे, ठीक है। चलिए इसी तरीके से ये महामना मालवीय वाला तो बहुत आसान है, ये आप सभी लोगों को करना है। और यहाँ पर देखिए, जैसे यहाँ पर देख सकते हो पद्यांश दिए गए हैं, ठीक है। तो जो यहाँ पर पहला पद्यांश दिया गया है, ठीक है, जो पहला पद्यांश दिया गया है इसका अनुवाद आप सभी को करना है भैया, आसान है। भोजस्योदार्यम मतलब जो है शीर्षक से ये आपका श्लोक लिया गया है, और आपको हर बार हम बताते हैं कि आप जो है सुभाषित रत्नानि के केवल श्लोक तैयार कर डालिए, एक श्लोक आपका आता ही है। जैसे यहाँ पर देख सकते हो कि ये सुभाषित रत्नानि का ही श्लोक है, ठीक है। वर्जादपि कठोराणी मधुनि मादपि। देखिए यहाँ पर जो ये श्लोक दिया गया है, ठीक है, सबसे पहले तो संदर्भ लिखना ही होगा। तो संदर्भ आप लोग आसानी के साथ लिख लेंगे कि प्रस्तुत श्लोक हमारी पाठ्य पुस्तक संस्कृत दिग्दर्शिका के सुभाषित रत्नानि पाठ से लिया गया है, ठीक है। उसके बाद आपको अनुवाद हेडिंग डालना है और लिखना है असाधारण पुरुषों। असाधारण पुरुषों का मतलब है महापुरुषों, ठीक है। महापुरुषों के वज्र से भी कठोर और पुष्प से भी कोमल हृदय को कौन भला जान सकता है। बस देखिए कितना आसान अनुवाद है, ठीक है। आपको क्या लिखना है, लिखना है महापुरुषों के वज्र से भी कठोर और पुष्प से भी कोमल चित्त मतलब हृदय को कौन भला जान सकता है, ठीक है। ये इसका अनुवाद हो गया और पूरे पूरे आपको मार्क्स मिल जाएंगे। तो जो सरल है उसको ही कीजिए ना पहले, ठीक है। सरल ऊपर वाला भी है लेकिन वो चार लाइन में है, लेकिन ये आपका तुरंत हो जाएगा। देखिए सुभाषित रत्नानि का हर बार एक श्लोक आता है। फिर अगला प्रश्न दिया गया है प्रश्न संख्या नौ, निम्नलिखित मुहावरों और लोकोक्तियों में से किसी एक का अर्थ लिखकर वाक्य में प्रयोग कीजिए। जैसे अंधे की लाठी, ठीक है। आप लोगों को मैं यहाँ पर चारों जो है मुहावरों लोकोक्तियों का अर्थ बता दे रहा हूँ, वाक्य प्रयोग आपको स्वयं करना है क्योंकि सबका वाक्य प्रयोग अपने हिसाब से होगा। अंधे की लाठी एकमात्र सहारा, आंख का तारा होना बहुत प्रिय होना, अपना उल्लू सीधा करना तो आप कहेंगे अपना काम निकालना, नाक कटना मतलब बदनामी होना, ठीक है। तो ये चारों का मैंने अर्थ बता दिया, हमें उम्मीद है कि आप सभी लोगों को समझ में आ गया होगा। क्वेश्चन नंबर दस अगर देखें तो यहाँ पर देखिए एक दो गद्यांश दिए जाते हैं या तो एक गद्यांश से एक पद्यांश दिया जाता है अथवा में, ठीक है। और आपको एक को क्या करना है, पढ़ना है पहले और उस पर आधारित प्रश्नों के जवाब देने हैं। अब वो बहुविकल्पी में भी पूछ सकते हैं और ऐसे भी पूछ सकते हैं, ठीक है। तो ये तो देखिए अपठित भाग है, आपको पढ़कर ही इसका जवाब देना पड़ेगा, ठीक है। जितने टाइम आप देखिए इसमें क्या है, आप लोगों को प्रैक्टिस कर लेनी है अच्छे तरीके से, ठीक है। और पांच प्रश्नों से कम प्रश्न नहीं पूछे जाएंगे, पांच नंबर के ही प्रश्न पूछे जाएंगे। क्वेश्चन नंबर ग्यारह में कहा जाता है निम्नलिखित शब्द युग्मों का सही अर्थ चयन करके लिखिए, जैसे अविराम और अभिराम। तो अविराम का मतलब क्या होता है, लगातार। अभिराम का मतलब क्या होता है, सुंदर, ठीक है। तो सुंदर कहाँ पर है, दूसरे नंबर पर यहाँ पर है, ठीक है। अविराम का मतलब लगातार या बिना रोक के, तो हम कह सकते हैं कि ये वाला ऑप्शन आपका सही हो जाएगा, option number second. Option number second हो जाएगा बिना रोक के और सुंदर। अविराम का मतलब बिना रुके हुए, अविराम का मतलब सुंदर। उसके बाद यहाँ पर देखिए लिखा है मेघ और मेध। मेघ का मतलब क्या होता है, बादल, और मेध का मतलब क्या होता है, यज्ञ। तो दूसरे नंबर पर यज्ञ कहाँ, यहाँ पर है, पहले नंबर पर बादल यहाँ पर है। तो ये जो आपका ऑप्शन हो जाएगा बा, ये आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। फिर आगे देखिए खापाड़ में दिएगा निम्नलिखित शब्दों में से किसी एक शब्द के दो अर्थ लिखिए, जैसे अक्ष। अक्ष का अर्थ क्या होता है, आंख होता है, आत्मा होता है, पासा भी इसे बोलते हैं। पूत का मतलब क्या होता है, पुत्र होता है, बेटा होता है। पक्ष का मतलब क्या होता है, पक्ष का मतलब पंख होता है, और होता है। योग का मतलब क्या होता है, जोड़ होता है, सभी लोगों को पता है। फिर देखिए निम्नलिखित वाक्यांशों के लिए सही शब्द का चयन करके लिखिए, जिसकी कोई उपमा ना हो उसे क्या कहते हैं? अप्रमेय, अद्वितीय, अनुपम, विरूपम। तो आप कहेंगे जिसकी कोई उपमा ना हो उसे क्या कहते हैं? अनुपम कहते हैं। ये आपके इस क्वेश्चन का क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़े भाई, अगला क्वेश्चन है आपका कि जिसका कोई अंत ना हो, ठीक है, जिसका कोई अंत ना हो उसे क्या कहते हैं? अनंत कहते हैं। देखिए अगर यहाँ पर आपने ये सही कर दिया तो पूरे मार्क्स मिलेंगे भाई, इसलिए यहाँ पर बिल्कुल भी गलती नहीं कीजिएगा। अब आगे घा पार्ट में पूछा जाता है निम्नलिखित में से किन्हीं दो वाक्यों को शुद्ध करके लिखिए। हमारे पूजनीय पिताजी ने कहा, यहाँ पर गलती जानते हो क्या? पूजनीय नहीं होता है, पूजनीय होता है। क्या होता है? पूज्य लिखिए तो पूजनीय लिखिए, ठीक है, तो आधा जाने बनाना पूजनीय होगा और या को हटा देना है, ठीक। उसके बाद यहाँ पर देखिए प्रधानाचार्य जी ने हस्ताक्षर कर दिया, इसका जो जब वाक्य को शुद्ध करोगे तो क्या लिखोगे? प्रधानाचार्य जी ने हस्ताक्षर कर दिए, ठीक है, क्या लिखोगे? प्रधानाचार्य जी ने हस्ताक्षर कर दिए, ये इसका वाक्य जो होगा शुद्ध होगा। मैं गृह कार्य कर लिया हूँ, इसको शुद्ध करेंगे तो आप लिखेंगे मैंने अपना गृह कार्य कर लिया है। क्या लिखेंगे? मैंने अपना गृह कार्य कर लिया है। आपको दवा लेनी चाहिए, इसका आप शुद्ध रूप बताइए कमेंट में, ठीक है। हम भी तो देखिए आप लोग कितना कर पा रहे हैं। आगे यहाँ पर देखिए आपको देखिए कोई ना कोई रस आएगा, ठीक है, उदाहरण सहित स्थायी भाव लिखने के लिए पूछा जाएगा, ठीक। उसके बाद अलंकार एक पूछा जाएगा, छंद में चौपाई या सोरठा पूछा जाएगा, ये हर प्रश्न पत्र में आता है, ये सभी लोगों को तैयार है। आवेदन पत्र का वंशावल मैंने दे रखा है, वही बार बार पूछे जा रहे हैं, ठीक है। और निबंध में मैंने आपको बताया कि हेडिंग डाल करके कोटेशन आपको जरूर लिखना है, दो नंबर रूपरेखा के होते हैं, ठीक है। और यहाँ पर देखिए पत्र में आपको क्या आना चाहिए, फॉर्मेट का आना बहुत जरूरी है, तो बस इसे इतना सीख लीजिए, बाकी मैटर सबका अलग होता है, फॉर्मेट के ही नंबर आपको मिलते हैं। और निबंध में रूपरेखा, हेडिंग और कोटेशन की, ठीक है। तो हमें उम्मीद है कि आज की इस क्लास में मैंने जो आपको प्रश्न पत्र सॉल्व कराया है, आप सभी लोगों ने अच्छे से इसे समझ लिया होगा और ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चनों को सॉल्व कर लिया होगा। चलिए नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं आप सभी लोगों को। जय हिंद, वंदे मातरम।